हेलो एवरीवन, तो कुछ दिनों पहले ना मैंने आपसे आप लोगों के सामने ना lakme का एक वीडियो शेयर करा था जहाँ पे lakme की Loot offer आप लोगों को बताया था। तो वो वाला पार्सल तो मुझे आज सुबह मॉर्निंग में ही रिसीव हो गया था गाइस। तो मैंने सोचा कि इसकी अनबॉक्सिंग भी ना आप लोगों के साथ ही शेयर कर दूँ। एंड आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि किन लोगों ने ये वाला जो lakme का offer था लिया था या नहीं लिया था, क्योंकि जो डायरेक्ट परचेस लिंक था ना वो मैंने आप लोगों के सामने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया था। बट हाँ, बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि वो लिंक वर्क नहीं कर रहा था। मे बी हो सकता है कि जब मैंने आप लोगों के साथ में वो वीडियो डाला हो उसके एक या दो घंटे बाद में ही जो लिंक था वो काम करना बंद कर चुका हो, मीन्स कि जो offer था वो ओवर हो गया होगा। तो चलिए अब ये जो बॉक्स मुझे मॉर्निंग में रिसीव हुआ था इसको फटाफट से ना अनबॉक्स करके दिखा देती हूँ मैं आप लोगों के साथ में कि एक्चुअल में क्या-क्या प्रोडक्ट्स जो मिले हैं वो मतलब मुझे लगा था कुछ मिलेगा पर आया कुछ और है lakme की तरफ से। तो आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ क्या मैंने ऑर्डर करा था एंड क्या lakme वालों ने मुझे भेजा है। तो चलिए जल्दी से फटाफट अनबॉक्स कर देते हैं। सो गाइस, चलिए अब मैं आपको ना वन बाय वन करके दिखाती हूँ कि क्या-क्या प्रोडक्ट थे और क्या मुझे रिसीव हुआ है। एंड ये जो बॉक्स था ना ये मतलब ऑर्डर कुछ और करा था एंड रिसीव हमें कुछ और हुआ है। तो सबसे पहले तो ये जो lakme की 9 to 5 C C जो, अ, क्रीम थी ना, इसका सैशे मिला है, ए-, एक पाउच मिला है। एंड जो मेन प्रोडक्ट हमने ऑर्डर करा था वो था, अ, lakme की एब्सोल्यूट रेंज से, अ, नाइन, ओ, सॉरी, ये 99 रुपीज़ की क्रीम थी, डे क्रीम थी। एंड गाइज ये था वो बॉक्स जिसकी वजह से सभी लोगों में खलबली मच गई थी। बट गाइज एक्सपेक्टेशन से ना बहुत ही ज़्यादा छोटा है, मतलब, मतलब इसमें ना आप लोग सिर्फ बैंगल वगैरह ही रख सकते हो। मुझे तो इतना कोई ख़ास इसका यूज़ नहीं समझ में आ रहा कि इसमें क्या रख सकते हैं। और अंदर से ये जो पोटरी होती है ना कुछ इस तरह से है जो पहले के टाइम पे जो हमारी दादी वगैरह यूज़ करती थी इस तरह की पोटरियाँ, ये कुछ इस तरह से हैं अंदर से। एंड सही बताऊँ तो मुझे तो पर्सनली नहीं पसंद आया वन सिक्सटी रुपीज़ में। मुझे तो पता नहीं क्यों खल रहे हैं मेरे पैसे <laughs> कि मैंने वन सिक्सटी रुपीज़ इसके लिए वेस्ट करे। बट कोई नहीं, क्रीम यूज़ कर सकते हैं। एंड छोटा सा पाउच ये जो बॉक्स मिला है इसमें ना आप अगर आपको अगर गोल्ड वगैरह के सामान रखने के लिए ना ये काफ़ी अच्छा है, मुझे उस हिसाब से काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। इसमें आप अपने जो, अ, चांदी का सामान या फिर सोने का चांस जो सामान होता है ना वो अपनी लॉक-, लॉकर वगैरह में रख सकते हो, तो उस हिसाब से ठीक है। बट अदरवाइज़ मेकअप के हिसाब से तो मुझे नहीं लगता कि इसमें दो तीन लिपस्टिक ही आएंगी बस। एंड गाइज़ ये थे वो तीन प्रोडक्ट जो हमने वन सिक्सटी रुपीज़ में लिए थे, जो कि हमारे पैसे बर्बाद हो चुके हैं एक तरह से। मैं तो हाँ सच में यही कहूँगी, मुझे वन सिक्सटी रुपीज़ में तो बिल्कुल ये सब तीनों सामान बिल्कुल अच्छे नहीं लग रहे। आप लोगों को कैसा लगा आपका एक्सपीरियंस मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई तो लाइक करके जाना। मिलती हूँ नई वीडियो में, बाय बाय।